Hello friends, welcome to Vidhi's Cooking. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी ऐसी रेसिपी बाजरे के आटे के वड़े, जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। स्पेशली विंटर में तो इसके खाने की मज़े ही कुछ और है। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में हम घर पे बना सकते हैं। एकदम फुले फुले से सॉफ्ट से हमारे वड़े बहुत ही टेस्टी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आती है। आप लंच बॉक्स में, टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। टी टाइम snacks recipe है, कभी भी खाइए, टेस्टी ही लगने हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सब्सक्राइब करिए Vidhi's Cooking को और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, उसमें मैं ले रही हूँ दो कप बाजरे का आटा, जो बहुत ही आसान तरीके से आपको कोई भी ग्रोसरी स्टोर पे इजीली अवेलेबल रहता है। तो ये ले लिया है दो कप बाजरे का आटा। उसमें मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ी सी मैं इसमें डाल रही हूँ हींग, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं डाल देती हूँ हींग। और अब यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च, पाँच से छः कली लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा को मैंने मिक्सर ग्राइंड में ग्राइंड करके इस तरह की एक पेस्ट जैसा बना लिया था, पर एकदम बारीक पेस्ट नहीं, मैंने ऐसे कोर्सली ग्राइंड कर लिया था। तो मैंने वो ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने एक कप भर के ले ली है फ्रेश मेथी। अभी विंटर में मेथी बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाती है, तो आप फ्रेश यूज़ करिए। अगर नहीं है तो कसूरी मेथी यूज़ कर सकते हैं, और वो भी नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है फ्रेश चॉप किया हुआ हरा धनिया। यहाँ पे एक टीस्पून या एक टेबलस्पून के करीब मैंने ले ली है अजवाइन, जिसको मैं हाथ से मसल करके डाल दूँगी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबलस्पून के करीब वाइट तिल, सेसमे सीड्स जो बोलते हैं वो। अब हम कर देंगे बेसिक से मसाले। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ धनिया जीरा पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, सारा आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। हरी मिर्च हमने डाली हुई है तो आप लाल मिर्च उसके हिसाब से डालें। बहुत ज़्यादा चटपटा तो चाहिए पर तीखा नहीं। और अब यहाँ पे मैंने करीब वन टेबल स्पून डाल दिया है ऑयल। और अब इन सबको हम बहुत ही अच्छे तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे। सारे टर्निंग को अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है ताकि हमारे जो मसाले हैं, मेथी है, वो सब अच्छे से बाजरे के आटे में मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अब यहाँ पे मैंने ले ली है बटर मिल्क। आप चाहे तो दही भी ले सकते हैं और बाद में पानी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं डायरेक्टली बटर मिल्क यूज़ कर रही हूँ, तो वो मैंने ले ली है। तो अब मैं धीरे धीरे ऐड कर कर के इसमें इसका एक मीडियम डो बना लूँगी। कितना लेना है completely depends on your dough. आपके आटे का टेक्सचर कैसा है, कभी बाजरे का आटा ज़्यादा सोक कर लेता है, कभी कम। तो यहाँ पे धीरे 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 बटर मिल्क ऐड करते जाइए और इस तरह से मसल मसल के उसका एक डो जैसा लगा लीजिए, क्योंकि ये जब मसलेंगे तो अच्छे से मेथी में भी पानी रिलीज़ होगा, तो उसके हिसाब से आप डालते जाइए। और ये देखिए मैं इस तरह से इसको बांधते जाती हूँ और एक सेमी सॉफ्ट डो हमें लगा करके रेडी करना है।
अच्छे से मसलते जाइए और डो को बनाते जाइए। ये देखिए मैं इसी तरह से बनाती जाऊँगी और देखिए कितना सॉफ्ट हमारा सेमी सॉफ्ट डो रेडी बन के रेडी हो चुका है। तो इसको मैं ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट करने रख दूँगी। और रेस्ट हो गया है, हमारा डो सेट हो गया है। तो हाथ में मैंने लगा लिया है ऑयल और इस तरह से जितने साइज़ के बड़े बनाने हैं उस तरह की छोटी सी आप लोई ले लीजिए और बहुत ही हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस कर लीजिए। आप इस तरह से भी कर सकते हैं या फिर आप चक, आ, कोई भी सरफेस पे नीचे रख के उसको प्रेस करके भी बना सकते हैं। जो भी मेथड आपको इजी पड़े आप उस तरह से बनाइए, पर ये एकदम इजी है। ये देखिए बस हल्का सा प्रेस करिए, बहुत ज़्यादा हमें पतले नहीं बनाने हैं, इसको थिक ही रखने हैं, तभी अच्छे से फूलेंगे जब हम फ्राई करेंगे तो। तो ये देखिए इस तरह के वड़े मैं बना करके रख दूँगी और फिर बाद में हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ऑयल को प्रीहीट करने रख दिया था मीडियम फ्लेम पे, तो वो हो चुका है प्रीहीट। तो अब हम इसमें डाल देंगे वड़े धीरे धीरे करके और इसको हम धीरे धीरे हिलाते जाएंगे और कुक करते जाएंगे दोनों तरफ से, ताकि ये बहुत ही अच्छे से फूल जाए। तो ये देखिए हमें कुक भी इसको मीडियम फ्लेम पे ही करना है, बहुत ज़्यादा लो पे नहीं, बहुत ज़्यादा हाई पे भी नहीं। वड़े डालने के बाद में इसको तीस दस पंद्रह सेकंड का आप गैप दीजिए, उसके बाद में आप धीरे धीरे इसको हिलाइए ताकि ये टूटे ना और ये अच्छे से फूल जाए। इस तरह से तेल ऊपर से डालने से हमारे जो वड़े हैं वो बहुत ही अच्छे से फूल जाते हैं और जब वड़े अच्छे से एक तरफ फूल जाएंगे, हल्के से ऊपर आने लग जाएंगे, तो उस टाइम पे हम इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद में हम इसको दूसरी तरफ से भी कुक कर लेंगे। हल्के से वड़े हमारे ऊपर आ चुके हैं तेल के, तो अब मैं इसको सबको पलट लूँगी और पलटने के बाद में मैं इस सबको अच्छे से फिर से फ्राई कर लूँगी। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखिए, हाई पे बिल्कुल भी नहीं। धीरे धीरे ये वड़े जो है फूलते जाएंगे और कुक होते जाएंगे। ये हल्के से डार्किश ब्राउन कलर के हो जाएंगे, तब तक हमें इसको कुक करना है। बीच बीच में इसको हिलाते जाइए, पलटते जाइए, ताकि ये जो वड़े हैं वो हर जगह से अच्छे से कुक हो जाए। ऐसा ना हो कि एक तरफ से कुक हो गए और एक तरफ से कच्चे रह गए। तो पलट पलट के आप इसको कुक करते रहिए। और ये देखिए हमारे जो वड़े हैं वो अच्छे से फूल करके रेडी हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे से कुक हो चुके हैं, उसका बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी प्लेट में और इसी तरह से मैं सारे वड़े निकाल लूँगी एक प्लेट में और बाकी जो वड़े बचे हैं उसको भी मैं अच्छे से कुक कर लूँगी। तो तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी ऐसे बाजरी methi ke Vade.
बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत झटपट बन जाते हैं और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसको कभी भी खा सकते हैं, आप इसको लंच बॉक्स में दे सकते हैं, टिफ़िन में दे सकते हैं, कोई गेस्ट आए तो भी बना करके रखिए, ये दो से तीन दिन ख़राब नहीं होते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही इजी ऐसी बाजरे की वड़ी की रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इसको मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है, इसकी रेसिपी भी ऑलरेडी मेरी चैनल पे है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.